Hello everyone, welcome back to my channel. आप सब ने मुझे कई कमेंट्स किए थे दीदी केक ट्यूटोरियल का वीडियो लेकर आइए, तो आज मैं आप सबके लिए केक ट्यूटोरियल का step by step full video लेकर आई हूँ। वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, आपको हर कुछ सीखने को मिलेगा। इस वीडियो को मैंने 4 स्टेप्स में डिवाइड किया है, तो आइए चलते हैं हम अपने फर्स्ट स्टेप की तरफ। स्टेप 1 है हमारा टूल्स। गंजी सभी के घर में होती है। केक बनाने के लिए ज़रूरी नहीं है कि हमें माइक्रोवेव चाहिए। आज हम सिर्फ गंजी या कढ़ाई पर ही केक पकाएंगे। फिर ये है मेजरिंग कप्स और मेजरिंग स्पून्स। यदि आप केक बनाना चाहते हैं और बेकिंग करना चाहते हैं तो आपके पास मेजरिंग कप्स और स्पून का होना बहुत ज़रूरी है, तभी आप परफेक्ट मेजरमेंट ले पाएंगे। पर यदि आपके पास मेजरिंग कप नहीं है तो आप घर की कोई कटोरी भी ले सकते हैं, पर वो बहुत चौड़ी नहीं होनी चाहिए, इसी कप के साइज की होनी चाहिए। पर आप इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखेंगे यदि, तो इस वीडियो में मैंने बिना मेजरिंग कप्स और स्पून के घर की नॉर्मल छोटी सी चम्मच से मेजरमेंट लेते हुए सारा केक बनाना सिखाया है, तो आप आसानी से बना पाएंगे। फिर ये है हैंड विस्कर, इससे हम केक के बैटर को मिक्स करेंगे। आपके पास नहीं है तो आप इस तरह मैगी वाली चम्मच से भी कर सकते हैं, बस थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगता है। फिर ये है स्पैचुला। स्पैचुला से बस केक का बैटर अच्छे से क्लीन हो जाता है, वेस्ट नहीं होता है। फिर केक बनाने के लिए आपको इस तरह से कोई घर का बर्तन चाहिए होगा। आप गंजी भी ले सकते हैं, बस हमें ज़्यादा टूल्स की ज़रूरत नहीं होती है, इतने में ही आपका केक बन जाएगा। तो आइए चलते हैं हम अपने सेकंड स्टेप की तरफ। तो ये मैंने लिया है maida. maida आपको पैकेट वाला ही लेना है। आज मैं आपको मैदे से बहुत बढ़िया से स्पॉन्ज बनाना सिखा रही हूँ। मैं जितने भी आपको ड्राई ingredients बताऊंगी सबको आपको छलनी से छान कर ही लेना है। घर की कोई भी खाना खाने वाली चम्मच सेलेक्ट कर लीजिएगा, बस आपको उसी से ही सारे केक का मेजरमेंट लेना है। मैं आपको maida मेजर करके भी दिखा रही हूँ। टोटल maida मैंने 150 ग्राम्स लिया है और इस स्पून से मैं आपको मेजर करके बता दूं तो टोटल आपको 15 चम्मच maida लेना है। मतलब इस 1 कप का जो maida है उसका मेजरमेंट घर के खाने वाली चम्मच में 15 चम्मच के बराबर है। फिर आपको आधा कप मिल्क लेना है रूम टेम्परेचर पर रखा हुआ। यदि आप कटोरी का इस्तेमाल कर रहे हैं तो आप आधी कटोरी लेंगे और यदि आप चम्मच से मेजर कर रहे हैं तो आप 20 चम्मच मिल्क लेंगे। फिर ये मेजरिंग कप्स की स्पून से मैं 1 TBSP डाल रही हूँ इसमें vineger, ताकि दूध जो है वो फट जाएगा। तो इसे मैं आपके नॉर्मल स्पून में मेजर करके दिखा रही हूँ। 3 चम्मच आपको vineger डालना है और फिर इसे ढककर रख देना है। तो जब तक मिल्क फटेगा आइए हम अपने बाकी ड्राई ingredients को छान देते हैं। तो यहाँ पर मैंने छलनी में पहले maida डाल दिया और फिर ये मैंने लिया है half TSP baking soda. Normal spoon से मेजर करूँ तो आपको आधा चम्मच लेना है। और फिर मैंने हाफ TSP ही लिया है baking powder. नॉर्मल स्पून में आधा चम्मच बेकिंग पाउडर आपको लेना है।
फिर आपको डालना है चुटकी भर नमक ताकि वो टेस्ट को बैलेंस कर सके। और फिर सारे ड्राई ingredients को अच्छे से छान दीजिए। और सारे ingredients की लिस्ट विथ क्वांटिटी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप वहां से एक बार चेक कर लेना। फिर आपको लेना है आधा कप पिसी हुई शक्कर, नॉर्मल स्पून से मेजर करूँ तो 8 चम्मच। और ये देखिए तब तक मिल्क भी अच्छे से फट चुका है। फिर मैं इसमें छान दूंगी पिसी हुई शक्कर। आपको सारे ड्राई ingredients को छानते हुए ही लेना है, तभी आपका बैटर लम्प्स फ्री बनेगा। फिर मैं इसमें ऐड करूंगी हाफ कप रिफाइंड ऑयल। घर की चम्मच से मेजर करके बताऊं तो आपको 15 चम्मच ऑयल इसमें ऐड करना है। फिर आपको इसे अच्छी तरीके से मिक्स करना है हैंड विस्कर से या कांटा वाली चम्मच से, आप किसी का भी यूज़ कीजिए। बस इस तरह मिक्स कीजिए कि मिल्क और शुगर, ऑयल ये तीनों अच्छे से एक साथ मिक्स हो जाए, अलग अलग ना दिखे। तो ये देखिए मैंने इसे बढ़िया से मिक्स कर दिया है, आपको भी इसी तरह से करना है। अब हम इसमें ऐड करेंगे छाने हुए ड्राई ingredients को। तो यहाँ पे आपको धीरे धीरे दो बार में ऐड करना है और मिक्स करते जाना है। आप एक साथ ऐड कर देंगे तो इसमें लम्प्स बन जाएंगे, इसलिए आप धीरे धीरे ऐड करें और मिक्स करते जाएं। तो आप इसे मिक्स करके रखिए और बाकी के ingredients को हम बाद में ऐड करेंगे। पहले हम किसी बर्तन को रख देते हैं प्री हीट होने के लिए। तो चलिए अभी हम चलते हैं गैस की तरफ। मैंने गैस को ऑन कर लिया है। यहाँ पर मैं गंजी रख रही हूँ। गंजी के अंदर आपको रेत या नमक किसी का भी यूज़ नहीं करना है। बस इस तरह प्लेट को उल्टा करके रखना है और उसे ढककर गर्म होने देना है। तो अभी बैटर देखिए कितना थिक है। इसमें अभी हम मिल्क और ऐड करेंगे। पहले हमने आधा कप मिल्क ऐड किया था, अभी इसमें मैं आधा कप का भी आधा मिल्क और ऐड कर रही हूँ। यदि चम्मच में बताऊं तो आपको 10 से 15 चम्मच मिल्क और ऐड करना है ताकि ये जो बैटर है इतना लिक्विड ही बन सके। फिर लास्ट में आपको लेना है आधा cup milk powder. Milk powder मैंने पहले छान कर नहीं रखा था क्योंकि इसमें लम्स पड़ जाते हैं, इसलिए आपको इसे डायरेक्ट बैटर बनाने के बाद लास्ट में छानना है। और यदि मैं चम्मच से बताऊं तो आप 8 चम्मच मिल्क पाउडर ऐड कर सकते हैं। फिर इसे अच्छे से मिक्स कीजिए और फिर इसमें ऐड कीजिए एसेंस। आप जिस भी फ्लेवर का केक बनाना चाहते हैं उस फ्लेवर का एसेंस आप ऐड कर सकते हैं। मैं यहाँ पर बटर स्कॉच केक बना रही हूँ, इसलिए मैंने 1/4 TSP butter scotch essence add किया है। और यदि आपको नॉर्मल स्पून से बताऊं तो आधा चम्मच से थोड़ा सा कम आपको एसेंस ऐड करना है। तो अब आप बैटर की कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, आपको बहुत थिक बैटर नहीं बनाना है। फिर आप जिस भी बर्तन पे केक बना रहे हैं उसे इस तरह ऑयल से ग्रीस कर दीजिए। आप गंजी भी ले सकते हैं तो गंजी को ऑयल से ग्रीस कीजिए। हम इसमें कोई बटर पेपर नहीं बिछाएंगे, ना ही maida से डस्ट करेंगे। हम ऐसे ही केक बनाएंगे और आसानी से डीमोल्ड भी हो जाएगा। और ये 6 इंच का केक टिन है। अभी मैं सारा बैटर इसमें डाल दूंगी। आप देख सकते हैं किस तरह से प्लेट्स बन रही हैं। आपको इसी कंसिस्टेंसी का बैटर बनाकर तैयार करना है। सारा बैटर क्लीन करके अच्छे से डाल दीजिए और फिर ऊपर से इस तरह से स्पैचुला या नाइफ चला दीजिए ताकि जो बेस है वो परफेक्टली एक बराबर राइज होगा। और फिर 3 से 4 बार टैप कीजिए ताकि जो एयर बबल्स है वो खत्म हो जाएं। तो अभी गंजी भी प्री हीट हो चुकी है। अभी हम इसमें केक को रख देंगे। बहुत आराम से इस प्रोसेस को कीजिए क्योंकि गंजी बहुत गर्म होती है, तो आपको बहुत सावधानी से इसमें रखना है केक टिन को और फिर ढक देना है। आप गंजी की जगह कढ़ाई का भी यूज़ कर सकते हैं, पर कढ़ाई में बहुत टाइम लगता है, इसलिए मैं आपको सजेस्ट करूंगी आप गंजी पर ही केक पकाएं। को एकदम लो फ्लेम पर ही केक को पकाना है। 20 मिनट बाद जब आप चेक करेंगे तो केक कुछ इस तरह से राइज हो चुका होगा। फिर आप ढक दीजिए और पकने दीजिए। टोटल टाइम आपको 35 मिनट्स लगेगा। स्लो फ्लेम पर केक अच्छे से पक चुका होगा। टूथपिक डालकर आप चेक करेंगे, टूथपिक बिल्कुल क्लीन आएगी तो आपका केक तैयार है। गैस के फ्लेम को बंद कर दीजिए और किसी चुकनी को ढककर उसे ठंडा होने दीजिए। तो चलिए, जब तक केक ठंडा होता है मैं आपको क्रीम बनाना सिखाती हूँ। तो आइए हम चलते हैं स्टेप 3 की तरफ। इस तरह की क्रीम आपको किसी भी बेकरी या ऑनलाइन पे मिल जाएगी। ऑनलाइन से यदि आप परचेस करेंगे तो आपको थोड़ा ज़्यादा महंगी पड़ेगी, इसलिए आप अपने आसपास की किसी भी बेकरी से इस तरह की क्रीम खरीद सकते हैं। मैं ट्रोपोलाइट की व्हिपिंग क्रीम यूज़ करती हूँ। ये मुझे 180 का 1 kg का एक पैक मिलता है। तो आपको जितनी भी क्रीम की ज़रूरत है आप उतनी क्रीम किसी गंजी पर निकाल देंगे और उसे अच्छे से पिघलने देंगे ताकि उसमें एक भी आइस क्रिस्टल ना हो, वो अच्छी तरह से पिघली हुई हो तभी आप उसे बीट करेंगे। जैसे मुझे हाफ kg cake के लिए 1 कप व्हिपिंग क्रीम की ज़रूरत होती है तो मैंने उतनी क्रीम निकाल दी और पैकेट को आप इस तरह से पैक करके फ्रीजर पर स्टोर करेंगे ताकि वो ख़राब ना हो। तक क्रीम मेल्ट होगी। चलिए हम केक बेस को चेक करते हैं और उसकी 3 लेयर्स करते हैं। तो अभी आप देख सकते हैं केक बेस बढ़िया से ठंडा हो चुका है। आपको इस तरह से एक बार नाइफ को घुमाते हुए और फिर पीछे से टैप करते हुए केक बेस को डीमोल्ड कर लेना है। बहुत आसानी से निकल जाएगा।
ये देखिए कुछ इस तरह से हमारा जो केक का बेस है वो बनकर तैयार हुआ है। बटर पेपर नहीं लगा था तो भी ये चिपका नहीं है और बहुत सॉफ्ट बनकर तैयार हुआ है। एक बात का ध्यान रखिए, केक के अच्छे से ठंडे होने के बाद ही आप उसे डीमोल्ड करिए, वरना वो चिपक कर टूट जाएगा। अभी मैं ब्रेड नाइफ से इसकी लेयर कर रही हूँ। तो सबसे पहले मैं ऊपर वाली लेयर को हटा रही हूँ क्योंकि वो थोड़ा सा ऑयली होती है, और फिर बाकी पार्ट से हम 3 लेयर निकालेंगे। ये देखिए कितनी बढ़िया जालियां पड़ी हैं स्पॉन्ज में और खाने में भी उतना ही टेस्टी और उतना ही सॉफ्ट है। मैं केक की एक लेयर आपको ब्रेड नाइफ से निकाल कर दिखा रही हूँ और एक लेयर मैंने धागे से निकाल कर दिखाई है। दोनों ही डिटेल वीडियो मैंने अपने चैनल पर अपलोड किए हैं। आई बटन पर आपको शो हो रहा होगा तो आप वहां से चेकआउट करके डिटेल में भी सीख सकते हैं। आपको बहुत ध्यान से केक की लेयर करनी है ताकि जो तीनों लेयर है वो एक बराबर आए, कहीं से भी हमारा केक ऊपर नीचे होकर ना कटे। यदि आप बिगनर हैं तो आप धागे से ही केक की 3 लेयर कीजिए, तभी एक बराबर लेयर निकल कर आएगी। मैंने इसका डिटेल वीडियो अपने चैनल पर अपलोड किया है, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक भी दी है, तो आप वहां से देखकर सीख सकते हैं। तो अभी हमारी तीनों लेयर भी कट चुकी है और हमारी क्रीम भी मेल्ट हो चुकी होगी। तो चलिए अभी हम क्रीम को बीट करते हैं। तो इस तरह से क्रीम हो जाएगी। फिर हम इसमें ऐड करेंगे एसेंस। मैं बटर स्कॉच एसेंस ऐड कर रही हूँ 9 to 10 drops. अभी हम क्रीम को बीट करेंगे। मेरे पास फिलिप्स का हैंड ब्लेंडर है, बहुत अच्छा है, 300 वाट का है, बहुत अच्छी क्रीम भी बीट होती है, तो आप परचेस भी कर सकते हैं। आपको 1 मिनट तक पहले क्रीम को 1 नंबर स्पीड पर चलाना है, फिर 5 नंबर स्पीड पर 5 से 6 मिनट तक बीट करना है और बहुत ही अच्छी स्टिफ पीक्स वाली जो क्रीम है आपकी बनकर तैयार हो जाएगी। देखिए मैं इसे उल्टा करके भी दिखा रही हूँ, गिर नहीं रही है। तो क्रीम रेडी है। अभी हम चलते हैं अपने 4 स्टेप की तरफ डेकोरेशन पर। तो यहाँ पर मैंने उसे पानी लिया है, उसमें क्रश डालकर मैं शुगर सिरप तैयार कर रही हूँ। आपको बेस प्लेट पर थोड़ा सा क्रीम लगाना है और उस पर स्पॉन्ज की फर्स्ट लेयर को रखना है और फिर उसे हम शुगर सिरप से बढ़िया से सोक करेंगे। आप चाहें तो शक्कर और पानी से भी शुगर सिरप बना सकते हैं, पर मैं हमेशा क्रश से शुगर सिरप बनाती हूँ, इससे फ्लेवर थोड़ा और इनहेंस हो जाता है। तो अभी मैंने शुगर सिरप से सोक कर दिया है। अभी मैं पाइपिंग बैग में कुछ इस तरह का नोजल डाल रही हूँ। आपके पास नोजल नहीं है तो आप जस्ट पाइपिंग बैग को थोड़ा सा कट कर दीजिए और क्रीम डालकर फिर उससे लेयर पर क्रीम लगाइए। बार बार कह रही हूँ, यदि आप बिगनर हैं तो आपके लिए ये सारी प्रोसेस बहुत बेस्ट है। आप इसी प्रोसेस को फॉलो करते हुए ही केक बनाइए, आप बहुत आसानी से केक पर आइसिंग भी कर पाएंगे, स्पॉन्ज की लेयर भी कर पाएंगे। कि मैंने इस तरह से ग्लास पर पाइपिंग बैग को रखकर क्रीम को फिल कर दिया है और अभी मैं केक को पूरे क्रीम से कवर करूंगी।
तो पहले आपको शुगर सिरप से सोक करने के बाद क्रीम की एक लेयर लगानी है, फिर उसके बाद हम क्रश की एक लेयर लगाएंगे। लेयर के ऊपर जो आप क्रीम की लेयर लगा रहे हैं उसे आपको प्रॉपर फिनिशिंग करने की कोई ज़रूरत नहीं है, बस आप उसे मिक्स कर दीजिए और उसके ऊपर क्रश की एक लेयर लगा दीजिए। क्रश कई फ्लेवर्स के आते हैं, मैं बटर स्कॉच केक बना रही हूँ इसलिए मैं यहाँ पर बटर स्कॉच क्रश लगा रही हूँ। सेम यही प्रोसेस मैं सेकेंड लेयर पर भी करूँगी। सेकेंड लेयर को रखने के बाद बढ़िया से शुगर सिरप से सोक करूँगी, उस पर भी क्रीम की एक लेयर लगाऊंगी, उसके ऊपर क्रश की एक लेयर लगाकर उसे भी अच्छे से फैलाऊंगी और फिर थर्ड लेयर को उसके ऊपर रखूंगी। और आज ही YouTube पर मेरे 1 लाख सब्सक्राइबर कंप्लीट हो गए, मतलब मेरी YT family बहुत बड़ी हो गई है, 1 लाख सब्सक्राइबर्स की हो गई है। तो मैं आप सबको दिल से thank you कहती हूँ, ऐसा बहुत ही कम समय में हुआ है। और मैं अपनी YT family के लिए बहुत अच्छा सा केक भी बनाने वाली हूँ, तो प्लीज मेरे साथ इसी तरह जुड़े रहिए, प्लीज मुझे बहुत सारा सपोर्ट कीजिए। Thank you, thank you so much आप सबको दिल से। तो देखिए इसी तरह मैंने थर्ड लेयर को भी रख दिया है और अभी मैं पूरे केक को कवर कर रही हूँ क्रीम से। तो ये बहुत आसान तरीका है, इस तरह यदि आप करेंगे ना तो आप फिनिशिंग बहुत अच्छे से और बहुत कम समय पर दे पाएंगे। आप मेरे हाथों के मूवमेंट को देखते हुए सीखिए। देखिए मैंने पैलेट नाइफ में अपनी फिंगर को किस तरह से रखा था और किस तरह से मैं केक की क्रीम को फैला रही हूँ और अच्छे से प्रॉपर आइसिंग कर रही हूँ। ठंड के समय पर केक पर आइसिंग करना बहुत आसान हो जाता है क्योंकि क्रीम बार बार मेल्ट नहीं होती है, तो यही समय है केक पर आइसिंग करना सीखने का। फिर मैंने थोड़ी सी व्हिपिंग क्रीम किसी अलग कटोरे पर निकाल दी है और उसमें पिंक और बरगंडी जेल कलर थोड़ा सा ऐड करके लाइट पिंक कलर तैयार किया है। और आज आपको मैं जो डिज़ाइन बताने वाली हूँ केक पर वो मैं बिना नोजल के बता रही हूँ, तो आप आसानी से डेकोरेट भी कर पाएंगे। फिर मैंने केक के टॉप पर आपको ये एक डिज़ाइन बनाकर दिखाई है। इसकी इस डेकोरेशन में तो कोई नीड नहीं थी, पर आप किसी और डेकोरेशन में इस तरह बना सकते हैं। फिर आपको इस तरह से पिंक वाली क्रीम से डॉट रखने हैं और घर की नॉर्मल चम्मच से कुछ इस तरह से डिजाइन बना देनी है। ये बहुत प्यारा लगता है बनने के बाद और बहुत आसान भी है बनाना। तो देखिए पहले मैंने इसी तरह से पूरे एक राउंड को कवर किया और सेम इसी प्रोसेस से मैंने अंदर साइड भी एक और राउंड डॉट रखे और फिर उन्हें भी स्पून से सेम वही डिजाइन से कवर किया। मैंने सिर्फ 2 राउंड तक ये डिजाइन बनाई है, आप चाहें तो पूरे सेंटर तक एक राउंड और कवर करते हुए कवर कर सकते हैं, बहुत सुंदर लगता है देखने पर। फिर इसी तरह के डिजाइन कुछ मैंने केक के नीचे भी बना दी है, डॉट रखकर इसी तरह स्पून से ही डिजाइन बनाई है और केक बहुत सुंदर इतने में ही लगने लगा था। फिर मेरे पास कुछ गार्निशिंग थी, मैं बनाकर रखती हूँ, तो मैंने वो गार्निशिंग सेंटर पर लगा दी और बस हमारा केक हो गया रेडी।
और फिर कुछ स्प्रिंकल डाल दिए। और मैंने इस केक को कट करके भी दिखाया है ताकि आपको अंदर से समझ में आए कि वो लेयर और क्रीम किस तरह से अरेंज हुई है। तो कुछ इस तरह से मैंने इस केक को बिना नोजल के डेकोरेट किया है। I hope आप सबको बहुत पसंद आया होगा। और अभी अभी मैंने इंस्टा पे भी अपना पेज बनाया है, तो आपको इसी तरह की और अमेजिंग cake decoration देखनी हो ना तो प्लीज मुझे वहां भी फॉलो करना। इंस्टा की लिंक डिस्क्रिप्शन में है, प्लीज मुझे वहां जरूर फॉलो करना। और जो भी ingredients मैंने लिए हैं विद क्वांटिटी मैंने सारा कुछ डिस्क्रिप्शन में आपके लिए लिख कर रखा है, तो आप वहां से चेक करना। इस वीडियो में मैंने step by step सारा कुछ कवर करने की कोशिश की है। उम्मीद करती हूँ अभी आपको कोई डाउट नहीं होगा, पर यदि अभी भी आपको कोई डाउट है तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज इसे लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और हाँ, मुझे इंस्टा में फॉलो करना, यूट्यूब पर इसी तरह प्यार देना, सपोर्ट करना, मेरी वीडियोस देखना। आपको और भी कौन सी वीडियोस चाहिए मुझे कमेंट करके बताना, मैं आपके लिए हर एक केक डेकोरेशन की वीडियो लेकर आऊंगी। मिलती हूँ फिर एक नई वीडियो के साथ, तब तक।